गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे प्रीवियस क्लास रिवीजन की। कंप्यूटर में स्टूडेंट हम सेकेंड यूनिट स्टार्ट कर ली थी। सेकेंड यूनिट में हम नाइन्थ के प्रीवियस क्लास रिवीजन्स के कुछ टॉपिक पढ़ रहे थे। जो हमारा एम एस वर्ड है उसमें हमने file, edit option, cut copy, paste, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस क्या होते हैं ये हमने नाइन्थ में पढ़ लिया था। टेंथ में स्टूडेंट्स हम उन चीज़ों को रिवाइज़ कर रहे हैं। क्लियर बच्चों? तो आज हम प्रीवियस क्लास रिवीजन जो हमारा टॉपिक्स था उसमें कुछ पार्ट्स हमने लास्ट लास्ट प्रीवियस टॉपिक्स में देखे थे। क्लियर? प्रीवियस लेक्चर्स में देखे थे। आज हम उसी के नए टॉपिक्स आज हम यहाँ पर देखेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर? आगे हम देखते हैं प्रीवियस क्लास रिवीजन में स्टूडेंट सबसे पहले हमारा जो आज का नया टॉपिक है स्टूडेंट्स वो है होम टेप। अब होम टेप क्या होती है पहले हम बात करते हैं स्टूडेंट्स। नाइन्थ में हम इसे होम रिबन के नाम से भी जानते थे बच्चों, है ना। तो होम रिबन और होम टेप होती एक है, ठीक है। तो हम इसकी थोड़ी सी थ्योरी इंग्लिश में देखते हैं। Microsoft Office, the home tab is the default tab in Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint and other Microsoft Office products, जिसकी शॉर्टकट की अल्ट प्लस एच है। इसी डेफिनेशन को हम हिंदी में देखें बच्चों तो home tab Microsoft Office, home tab Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint और अन्य माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस उत्पादों में डिफ़ॉल्ट टैब है, जिसकी शॉर्टकट की अल्ट प्लस एच होती है। बच्चों मैं आपको बता दूं कि हमने नाइन्थ में भी इसे होम रिबन के नाम से जाना था, उसे ही हम होम टैब बोलते हैं। ये जो होम टैब है वो Microsoft Word, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल और माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट, मतलब माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के जो अलग-अलग, अलग-अलग सॉफ्टवेयर होते हैं, Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, है ना, उन सभी में क्या होती है स्टूडेंट्स, होम टैब होती है। और ये सारी जो होम टैब्स हैं, है ना, वो जो होम टैब है उसमें बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, जैसे कट करना, कॉपी करना, पेस्ट करना। क्लियर बच्चों? अभी मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको इसका ड्रॉ दिखाऊंगी तो आपको क्लियर हो जाएगा, है ना। ऐसे तो हम माउस के क्लिक से होम टैब ओपन कर सकते हैं बच्चों, लेकिन हम alt plus H shortcut key के यूज़ से भी होम टैब को ओपन कर सकते हैं। क्लियर बच्चों? इसकी डेफिनेशन आपको क्लियर हुई? ठीक है, अब हम आगे देखते हैं कि होम टैब का मैं आपको एक ड्रॉ डिस्प्ले कर रही हूँ। बच्चों दिख रहा है आपको स्क्रीन पे home tab Microsoft pro Word processing है, इसमें एक होम टैब है, ऊपर आपको दिख रही है, जिसमें पेस्ट, फॉर्मेट, है ना, बड़ा करना, छोटा करना, बोल्ड करना, इटैलिक करना, अंडरलाइन करना, जिसमें क्लिपबोर्ड, फॉन्ट, पैराग्राफ, स्टाइल्स, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिससे आप किसी भी अपने प्रोग्राम को क्या कर सकते हैं बच्चों, इजीली मैनेज कर सकते हैं और इजी कोई भी डॉक्यूमेंट्स को आप इजीली ड्रॉ कर सकते हैं, है ना बच्चों। तो इसे हम क्या बोलते हैं, होम टेप या फिर रिबन। I hope so बच्चों कि आपको होम टेप समझ में आई होगी। और ये आपने पहले भी इसका प्रैक्टिकल्स नाइन्थ में बहुत सारा किया है, इसमें सारे ऑप्शंस को आपने अच्छे से क्लियर किया है। ठीक है बच्चों, अब हम आज का हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो देखने से पहले पहले हम होम टैब के कुछ फीचर्स देख लेते हैं कि होम टैब के फीचर्स क्या होते हैं। तो Microsoft Word home tab provide many features to user, include the following. It means Microsoft Word में जो होम टैब होती है उसके बहुत सारे स्टूडेंट फीचर्स होते हैं। हम एक एक करके सारे फीचर्स के बारे में डिस्क्राइब करेंगे। पहले हम इसे इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए इंग्लिश में देख लेते हैं, फिर इसे हम हिंदी में भी देखेंगे। ठीक है बच्चों, इसका पहला पॉइंट है change font size and colour. किसी भी डॉक्यूमेंट में अगर फ़ॉन्ट की साइज़ को चेंज करना है, किसी कलर को चेंज करना है, उसके कोई टाइप को चेंज करना है, तो आप होम टेप की मदद से स्टूडेंट इजीली कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हम देखेंगे बेटा, set text to be bold और अंडरलाइन। किसी भी सेट टेक्स्ट को, किसी भी वर्ड को आप उसमें बोल्ड करना है, अंडरलाइन करना है, ये सारी चीज़ें भी कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट अपन देखेंगे एड और remove highlighting colour around text. मतलब किसी भी कलर को हम हाईलाइट कर सकते हैं, किसी भी कलर को हम रिमूव कर सकते हैं। मतलब अगर किसी वर्ड को हमें कलर देना है, किसी को हाईलाइट करना है, ये सारी चीज़ें भी हम बच्चों कर सकते हैं। अब हम देखते हैं next topic, justify text on the page to be left, centre and right alignment. It means बच्चों कि कोई भी टेक्स्ट को हमें लेफ्ट में करना है, राइट में करना है या सेंटर में करना है। जैसे मैं आपको स्लाइड में एक ऑप्शन दूं कि जैसे मैं एक एग्जांपल दूं कि मैंने बीच में लिखा होम टेप फीचर्स, है ना, तो ये क्या हुआ बच्चों, बीच में लिखा हुआ है। तो मतलब किसी भी टेक्स्ट को आप सेंटर में, लेफ्ट, राइट ऐसे में ईजिली कर सकते हैं। किसकी मदद से, होम टेप की मदद से बच्चों, है ना। अब हम और आगे चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे एड बुलेट पॉइंट्स और नंबर्ड लिस्ट। मतलब किसी भी तरह के बुलेट्स देना है, किसी भी नंबर के नंबर्स देना है, है ना, हमारे डॉक्यूमेंट में। मान लो कि आप एक पैराग्राफ लिख रहे हो, उसमें आपको अलग-अलग पॉइंट्स डिस्क्राइब करना है बच्चों, तो आप ये चीज़ भी कर सकते हो। इसी स्लाइड में आप देखेंगे मैंने एक एरो करके बहुत सारे हर पॉइंट के साथ एक एरो आ रहा है, मतलब ये क्या है, बुलेट्स है और ये क्या है स्टूडेंट्स, नंबरिंग है, जिसको आप इजीली क्या कर सकते हैं, होम टेप की मदद से कर सकते हैं, है ना बच्चों। अब हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं इसका कि होम टैब और क्या कर सकता है तो एड, चेंज और remove bordered borders around text, text box and tables. किसी भी टैब में हम कोई चेंज करना है, किसी को रिमूव करना है, कोई बॉक्स लेकर आना है, है ना, अलग-अलग डिज़ाइन करनी है। मैं चाहती हूँ कि मेरा जो हेडलाइट हो वो बोल्ड हो, है ना, या फिर किसी बॉक्स के अंदर आए, या उसमें कोई कलर अच्छा हो, तो इस तरह के डॉक्यूमेंट्स भी आप बेटा होम टैब की मदद से अपने डॉक्यूमेंट को मॉडिफाई, अपडेट और अच्छा डिज़ाइनिंग फॉर्म में क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। बेसिकली मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में भी बताया था कि हम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का यूज़ किसी भी डॉक्यूमेंट्स को बनाने के लिए करते हैं, चाहे वो रिज्यूम हो, है ना, या फिर आपका कोई ऐसे हो या कोई आपकी एप्लीकेशंस हो, है ना, जो चीज़ आप आपकी कॉपी में पेन और पेंसिल स्केल से करते हैं वो सारी चीज़ आप कंप्यूटराइज्ड वर्ड में कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, अब हम इसी चीज़ को जो है एक पॉइंट और है इसका जिसको हम बोलते हैं एड और मॉडिफाई हेडिंग टाइप्स, मतलब किसी को ऐड करना है, किसी को मॉडिफाई करना है किसी हेडिंग्स को, तो वो भी चीज़ हम इसमें कर सकते हैं। क्लियर बच्चों? अब हम आगे देखते हैं इसी स्लाइड में होम टैब सुविधाएँ, मतलब पहले जो आपको प्रीवियसली बताया था वो इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए थी, अब हम जो बात करेंगे वो हिंदी मीडियम के लिए। दोनों का मैटर सेम है बेटा, ताकि आपको कॉपीज़ में लिखने में दिक्कत ना हो। तो इसमें भी होम टैब में पहला टाइप है फ्रॉम फॉन्ट आकार, प्रकार, आकार और रंग बदल सकते हैं, मतलब आकार को बदलना, रंग को बदलना, ये सारी चीज़ें मैं आपको इंग्लिश में भी क्लियर कर चुकी हूँ, तो इसलिए हम इसे एक बार यहाँ पर रीड करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है टेक्स्ट को बोल्ड या रेखांकित करने के लिए सेट किया जाता है। बोल्ड्स को अलग-अलग नंबरिंग देना, अलग-अलग टाइप के बोल्ड्स करना। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट इसका पॉइंट हम बात करते हैं तो टेक्स्ट के आसपास हाईलाइट रंग जोड़े या निकालना। It means कोई टेक्स्ट में आपको कोई कलर जोड़ना है, कोई निकालना है, उसे हाईलाइट करना है, तो भी आप होम टैब से कर सकते हैं। इसी चीज़ में हम नेक्स्ट देखें, बाएँ केंद्र या दाएँ ओर दिए गए पृष्ठ पर पार्ट को लिख सकते हैं, मतलब आगे करना, पीछे करना, लेफ्ट करना, राइट करना है। स्टूडेंट्स मैंने इंग्लिश में बताया अलाइनमेंट करना, वो सारी चीज़ आप होम टैब से कर सकते हैं। आगे बात करें बच्चों तो बुलेट बिंदु या क्रमानित सूची जोड़ सकते हैं। It means अगर कोई बुलेट से या कोई नंबरिंग देना है कि ये वन पॉइंट है, ये सेकंड पॉइंट है, ये थर्ड पॉइंट है, ये फोर्थ पॉइंट है, तो भी आप होम टैब की मदद से कर सकते हैं। इसका नेक्स्ट पॉइंट देखें तो टेक्स्ट, टेक्स्ट बॉक्स और टेबलों के आसपास की सीमाओं को जोड़े, बदले या हटाया जा सकता है। मतलब कोई भी टेक्स्ट की सीमा को आप जोड़ सकते हैं या फिर उसे इजीली क्या कर सकते हैं बच्चों, हटा सकते हैं, है ना। अब हम इसी का नेक्स्ट एक लास्ट पॉइंट देखें, शीर्षक प्रकार जोड़े या संशोधित कर सकते हैं। जैसे हमने कोई फॉर्मेट लिखा या कोई डॉक्यूमेंट बनाया, उसमें हमें अपना नाम देना है, है ना। जैसे मैंने नीचे लिखा बाय Anuradha Likhar, है ना, मुझे अपना कोई नाम देना है या उसमें अपडेट करना है, उसका कलर चेंज करना है, तो ये भी आप वर्ड के डॉक्यूमेंट से बच्चों कर सकते हैं। क्लियर बच्चों, ये होम टैब की कुछ सुविधाएँ बोल सकते हैं, कुछ फीचर्स बोल सकते हैं, कुछ एडवांटेजेस हैं जो उसने हमें यूज़ करने के लिए दिए हैं। ठीक है बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। तो आगे हम पहले बात करते हैं इंसर्ट टैब। आपने देखा है कि पहले हमने होम टैब के बारे में बात करी, प्रीवियस लेक्चर में हमने फाइल्स वगैरह के बारे में बात की थी। अब हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं जिसको हम बोल रहे हैं इंसर्ट टैब। अब इंसर्ट टैब क्या होती है वो बात करते हैं बच्चों। The insert tab is used to insert different features such as a tables, pictures, clip art, shapes, charts, page numbers, word art, headers and footers into a document. इसी डेफिनेशन को हिंदी में देखें बच्चों पहले। इंसर्ट टैब, इंसर्ट टैब का उपयोग विभिन्न विशेषताओं जैसे टेबल, चित्र, clip arts, page, chart, page number, word art, header और फुटर को डॉक्यूमेंट में डालने के लिए किया जाता है। It's mean बच्चों कि हम वर्ड के हर एक इस टैब के बारे में पढ़ रहे हैं, है ना। तो प्रीवियस लेक्चर में हमने फाइल टैब के बारे में पढ़ा था, ठीक है। इस लेक्चर में हमने अभी पहले होम टैब के बारे में पढ़ा है बच्चों, है ना। अब इसी लेक्चर में हम क्या कर रहे हैं, इंसर्ट टैब मतलब नेक्स्ट टैब के बारे में पढ़ रहे हैं। तो इंसर्ट टैब क्या होती है, तो इंसर्ट टैब भी किसी भी डॉक्यूमेंट्स में अगर कोई टेबल बनाना है, कोई पिक्चर्स लेना है, कोई क्लिप आर्ट्स देना है, कोई शेप्स देना है, या फिर कोई चार्ट्स वगैरह देना है, है ना, या पेज का नंबर डालना है, या उसके ऊपर हेडर कोई डालनी है या फुटर कोई डालनी है, इस तरह के जो भी काम होते हैं वो आप इंसर्ट टैब की मदद से इजीली कर सकते हैं बच्चों। ये भी एक तरीके से डिज़ाइनिंग टैब है जिसको आप क्या कर सकते हो, डिज़ाइन कर सकते हो। इसका मैं आपको एक ड्रॉ शो करती हूँ बच्चों। देखिए आपको दिख रहा है इंसर्ट टैब, इसमें page, tables, illustration, add, media, link, comments, header and footer, tag, symbol, ये बहुत सारे टाइप्स के क्या कर रहे हैं इसमें फीचर्स दे रखे हैं। बेसिकली हम इसमें से किसी टेबल को लेते हैं या फिर किसी पिक्चर्स को लेते हैं या किसी शेप्स को ले लेते हैं, किसी स्मार्ट आर्ट्स को लेते हैं, तो इन सारी चीज़ों के लिए हम पॉपुलरली इन चीज़ों के लिए हम किसका इंसर्ट टैब का यूज़ करते हैं। और भी बहुत सारे ऑप्शंस इसमें हैं, लेकिन मैंने आपको कुछ बेसिक टैब्स के बारे में स्टूडेंट्स बताया है, है ना, जिसे हम क्या बोलते हैं, इंसर्ट टैब। क्लियर बच्चों की इंसर्ट टैब क्या होती है? ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम आगे इसके आगे बात करते हैं हमारे नेक्स्ट टैब की, जिसको हम बोलते हैं डिज़ाइन टैब।
ठीक है बच्चों, पहले डिज़ाइन टैब को हम इंग्लिश में देख लेते हैं कि डिज़ाइन टैब होती क्या है। ठीक बच्चों, A design tab is used to design different features such as the different types of themes, sets, colors, font, watermark, different type of page color, different type of page border into a document. इसी डेफिनेशन को बच्चों इंग्लिश में हिंदी में देखें हम अब कि डिज़ाइन टैब क्या करती है। तो डिज़ाइन टैब का उपयोग विभिन्न प्रकार के थीम्स को डिज़ाइन करने के लिए किया जाता है, जैसे कि रंग और फॉन्ट, वाटरमार्क, विभिन्न प्रकार के पृष्ठ का रंग देना, विभिन्न प्रकार के पृष्ठ बॉर्डर को एक दस्तावेज सेट करना, है ना। अब हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए मैं एक चीज़ बोलूँ कि बहुत सारी चीज़ें क्या होती है कंप्यूटर में आप इंग्लिश में लिखें तो ज़्यादा बेटर है। मैंने फर्स्ट लेक्चर से ही मैं ये चीज़ बोल रही हूँ और आज फिर मैं बताती हूँ कि हिंदी में बहुत सारी, कंप्यूटर कभी हिंदी में नहीं होता बच्चों, है ना। और हिंदी में क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ें के नाम बहुत टफ होते हैं, लेकिन इसको इंग्लिश में हम इजीली क्लियर कर सकते हैं, है ना बच्चों। अब डिज़ाइन टैब में हम देख लें कि डिज़ाइन टैब क्या होता है। इसमें बहुत सारे फीचर्स होते हैं, जैसे कोई थीम करना, है ना, कोई कलर सेट करना, कोई वाटर मार्क मतलब पीछे बैकग्राउंड में आपको कोई कलर चाहिए, पेज का कलर चेंज करना है, डिफ बॉर्डर्स को डिफरेंट करना है, ये सारी चीज़ डिज़ाइन टैब में होती है बच्चों, है ना। इसलिए हम डिज़ाइन टैब का यूज़ करते हैं। इसको भी मैं आपको एक ड्रॉ से बताऊं बच्चों तो आपको दिख रहा है कि ये पूरा एक डिज़ाइन टैब है। इसमें पहले मैं आपको बता दूं कि फाइल, होम और इंसर्ट ये तीन टैब हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब हम डिस्कस कर रहे हैं डिज़ाइन टैब, जिसमें थीम से वाटरमार्क है, पेज का कलर, जैसे आपको जो पेज दिख रहा है स्टूडेंट वो वाइट कलर का दिख रहा है, आप चाहें तो इस पेज को क्या कर सकते, कलर भी कर सकते हैं, है ना बच्चों। तो ये सारी चीज़ें आप किससे कर सकते हैं, डिज़ाइन टैब की मदद से। तो क्लियर बच्चों, इस लेक्चर में आपको ये समझ में आया कि होम टैब क्या होता है, है ना। होम टैब में हम सिर्फ नॉर्मली चीज़ें क्या करते हैं, पेज को कलर करना, बोल्ड करना, अंडरलाइन करना, cut, copy, paste. Insert tab में कोई पिक्चर्स लेना, कोई टेबल्स लेना, ये सारी चीज़ें हम इंसर्ट टैब में करते हैं। अब नेक्स्ट टैब में हम करते हैं, नेक्स्ट टैब अब हम बच्चों डिज़ाइन टैब में ये देख रहे हैं कि थीम्स क्या होती है, थीम्स को अलग-अलग टाइप्स की थीम्स कैसे ले सकते हैं, उसका कलर कैसे डाल सकते हैं, उसके फ़ॉन्ट का कलर कैसे मैनेज कर सकते हैं ना, पेज का कलर कैसे कर सकते हैं, कोई अगर हमें बॉर्डर लेनी है तो उसको कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये सारी चीज़ हम काय में करते हैं, डिज़ाइन टैब में इजीली क्या कर सकते हैं बच्चों, कर सकते हैं, है ना। इसको हम कौन सी टैब बोलते हैं, design tab. It's at clear बच्चों।
अब हम नेक्स्ट टाइप की टैब देखते हैं जिसका नाम होता है पेज लेआउट टैब, है ना। पेज लेआउट टैब को पहले हम इंग्लिश में देखते हैं कि पेज लेआउट टैब होती क्या है। The page layout tab hold holds all the options that allow you to arrange your document pages just the way you want them. You can set margin, control of pages, or orientation and size and sections and link breaks, display line number and set paragraph indentation and line, है ना। थोड़ी सी टफ डेफिनेशन है बच्चों, लेकिन हमें ये डेफिनेशन ही करनी है। इसी डेफिनेशन को हम पहले हिंदी में देख लेते हैं बच्चों। पेज लेआउट टैब उन सभी विकल्पों को रखता है जो आपको अपने दस्तावेजों, पृष्ठों को व्यवस्थित करने की अनुमति देता है जिस तरह से आप उन्हें चाहते हैं। आप मार्जिन सेट कर सकते हैं, पेज ओरिएंटेशन या सॉरी और साइज़ को कंट्रोल कर सकते हैं, सेक्शन और लाइन ब्रेक जोड़ सकते हैं, लाइन नंबर डिस्प्ले कर सकते हैं और पैराग्राफ इंटेंशन और लाइन सेट कर सकते हैं। देखिए बच्चों, पेज लेआउट इस आपको नाम से ही क्लियर है कि एक ऐसा टैब जिसमें हम अपने पूरे डॉक्यूमेंट को का लेआउट क्या कर सकते हैं, सेट करना, मतलब एक पूरे पेज को हम क्या कर सकते हैं, वर्ड में सेट करते हैं, उसे हम कौन सा टैब बोलते हैं, पेज लेआउट टैब। अब पेज लेआउट टैब क्या होता है, that hold all the options. ये बहुत सारे ऑप्शंस को होल्ड करता है, जैसे किसी पेज को अरेंजमेंट करना, किसी पेज के मार्जिन को सेट करना, उसके कंट्रोल करना, किसी पेज को ब्रेक करना, किसी दूसरे पेज से उस पेज को लिंक करना, ये सारी चीज़ बच्चों कौन करता है, पेज लेआउट टैब, जिसे हम क्या कहते हैं, पेज लेआउट टैब। क्लियर बच्चों? अब मैं आपको इसका एक छोटा सा ड्रॉ दिखाती हूँ, है ना। देखिए बच्चों, आपकी स्क्रीन पे पेज लेआउट टैब दिख रहा है जिसमें मार्जिन है, ओरिएंटेशन है, साइज़ है, कलर्स है, किसी चीज़ को ब्रेक करना, मतलब पूरे पेज को आप किस तरीके से सेट कर सकते हो। कुछ पेज ए फोर साइज़ के आते हैं, कुछ पेज लीगल आते हैं, कुछ पेज लेटर आते हैं। तो वर्ड में ये सारी चीज़ें आप पेज लेआउट रिबन से कर सकते हैं, है ना। पेज लेआउट रिबन बच्चों 2007 में उसका नाम पेज लेआउट रिबन था, इसलिए मैंने इस टॉपिक को पेज लेआउट रिबन के नाम से लिया है ताकि आपको दिक्कत ना हो। लेकिन जब हम 2016 या 2010 पढ़ेंगे तो इसमें हम लेआउट के नाम से इस रिबन को जानते हैं बच्चों। अब इसमें और देखते हैं हम एक सेकंड ऑप्शन जो देखा है पैराग्राफ, मतलब किसी भी लाइंस या किसी भी पैराग्राफ के मार्जिन कितना रखना है, कितना लेफ्ट से छोड़ना है, कितना राइट से छोड़ना है, क्या करना है, ये सारी चीज़ें भी आप पेज लेआउट के ऑप्शन से कर सकते हैं। तीसरा अरेंज होता है, मतलब किसी की पोजीशन देना, कोई इमेज को ऊपर लाना, कोई इमेज को नीचे लाना, कुछ ऐसा कुछ करना, तो ये सारी चीज़ें भी आप कैसे कर सकते हैं स्टूडेंट, पेज लेआउट मतलब लेआउट रिबन से कर सकते हैं। I hope so students कि आपको लेआउट भी क्लियर हुआ होगा। ठीक है बच्चों, आज इसको हम बोल रहे हैं पेज लेआउट रिबन, जो कि मैंने आपको डिस्प्ले कर रखी है।
Thank you बच्चों।